हेलो दोस्तों, मैं उर्शाद, स्वागत है आपका हमारे चैनल रियल Review पे। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ Redmi Note 11 के लिए Tempered glass, जो कि मैं आया है एच एच बाज़ार की तरफ से, जिसका डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जा कर के आप परचेस कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर आपको दिखाने वाला हूँ इस बॉक्स में क्या कुछ आपको मिलने वाला है। तो यहाँ आप देखेंगे, ये पहले देख लीजिए क्लॉथ है जो क्लीन करने के लिए है, और साथ में आपको यहाँ फोर वाइप्स मिल जाता है। एक्चुअली जनरली जो है टू वाइप्स का ही काम रहता है, एक ड्राई वाला रहता है और एक थोड़ा गीला वाला रहता है, तो दोनों का इस्तेमाल होता है। लेकिन यहाँ डबल मिल जाता है, जिसकी ज़्यादा आपको इस्तेमाल अगर है, ज़्यादा ज़रूरत है, ज़्यादा डस्ट लगा हुआ है, तो उसमें आपका ये काम करता है। तो यहाँ पर आपको हम लगा करके दिखाने वाले हैं AG Matte Tempered Glass, जो कि बेस्ट फॉर Game lover है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये है बॉर्न फॉर गेमर गेम, और इसको लगाने के बाद ज़बरदस्त लुक आता है, और गेम खेलने वाले के लिए, ख़ासकर Game lover के लिए ये बहुत ज़बरदस्त Tempered glass है। तो अभी हम इसे अप्लाई करके आपको, चलिए हम इसे अप्लाई कर देते हैं और आपको दिखाते हैं, आपको सामने इसे अप्लाई करके दिखाते हैं। तो सबसे पहले करना क्या है, यहाँ एक लगा हुआ है Tempered glass, जो कि नॉर्मल Tempered glass यहाँ पर लगा हुआ है। चलिए इसे हटा देते हैं और दूसरा वाला Tempered glass आपको लगा कर हम दिखा देते हैं। तो सबसे पहले हमें करना क्या है कि ये वाला जो है Tempered glass, इसे हम ब्लेड से यहाँ से रिमूव कर देते हैं। सिंपली यहाँ से ऐसे डालेंगे और ये देखेंगे आप रिमूव हो गया। तो यहाँ से हम इसको निकाल देते हैं इस Tempered glass को, और इस तरह से ये पूरा निकल गया। थोड़ा सा आप देखेंगे यहाँ गंदगी रह जाती है, जिसे हमें साफ़ करना है। तो उसके लिए आपको मिल जाता है ये टू पीस वाइप मिल जाता है यहाँ पर आपको, जिसका आपको इस्तेमाल करना है। तो यहाँ पहले गीला वाला वाइप नंबर वन का इस्तेमाल करना है, जो कि आपके नमी की वजह से डस्ट जो है एक जगह आ जाएगा। उसके बाद वाइप टू का इस्तेमाल करके उस डस्ट को निकाल देना है। तो यहाँ से वाइप वन का इस्तेमाल करके ये सब जो है क्लियर कर देना है। और ये हमें लगता है कुछ Tempered glass का अंश रह गया है इसमें, तो इसको हम ब्लेड से क्लियर कर देंगे। सबसे पहले इसको हम क्लियर कर देते हैं, जो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं ये वाला, हाँ ये देखिए ग्लू टाइप का कुछ रह गया था। ओ नहीं, इसके नीचे भी एक गिलास लगा हुआ, सॉरी। ये देखिए एक्चुअली क्या है, हाँ ये फ़ोन वाले ने जो गिलास लगाया था ना, जहाँ से ये परचेज़ किया गया था, दुकान शॉप से परचेज़ किया गया था, तो ये नीचे वाला भी इन्होंने नहीं उखाड़ा, उसके ऊपर ही चिपका दिया था। चलिए बहुत बेहतर है। तो सफाई हमें करनी है और हम पूरी तरह इसको क्लीन कर देंगे। तो यहाँ से आप देख सकते हैं जो साइड वाला एरिया है वहाँ पे इसमें डस्ट वगैरह लग गया है। तो यह पूरी तरह हम इसको सबसे पहले क्लीन कर लेंगे गीला वाले से। उसके बाद फिर हम जो है ड्राई वाला इस्तेमाल करेंगे। ड्राई वाला वाइप टू होता है, इसे हम इस्तेमाल करेंगे। और वाइप टू से ये क्या करता है, जो गीलापन हुआ है उसे पूरा ये सोख लेगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं। तो इस तरह से हम वाइप टू का इस्तेमाल करके इसको पूरा ड्राई कर देते हैं।
वाइप टू का इस्तेमाल करके हम इसको पूरा ड्राई कर देते हैं और उसके बाद देखिए पूरा क्लीन भी हो गया, ड्राई भी हो गया। और इसके बाद ये क्लॉथ जो मिल जाता है इसका भी इस्तेमाल हम कर ही लेते हैं। और करने के बाद डस्ट कहीं पर भी नहीं रहना चाहिए, ना कोई फिंगरप्रिंट ना कोई डस्ट। फिर आप देखेंगे कि फ़ोन का ज़बरदस्त लुक आपको देखने के लिए मिलने वाला है। तो यहाँ पर हम इसको पूरा क्लियर कर देते हैं। पूरा क्लियर होने के बाद हमें सिंपली करना क्या है, सबसे पहले तो ये नाप लेना है कि हमारा क्या साइज़ है। तो ये देख रहे हैं, ये साइज़ से हम इसको नाप लेंगे पूरा, ठीक है। बस आपको करना क्या है, ये यहाँ से आपको ये वाला हटाना है, ये हटाना है। साइज़ नापा हुआ है, बस साइज़ पे आपको रख देना है और साइज़ पर आप बराबर बराबर रखेंगे तो आपका फ़ोन खुद ब खुद सेट हो जाएगा। ऐसे मैंने अभी टेढ़ा थोड़ा रख दिया तो इसको हमें सेट करना है। तो पर करना क्या है, देखिए मैं इस, इस तरह से आपको घुमा के दिखाता हूँ। यहाँ से आप इसे पहले इसका पूरा एरिया मिला लेंगे और इसे इस तरह से रखेंगे। अगर अभी भी आपको लग रहा है कुछ डॉट तो इसे पूरा नहीं रखना है, पहले इसका एरिया पूरा मिलाना, ठीक है। अब आप देख सकते हैं ये पूरा क्लियर है। अब हम इसे सिंपली इस तरह से रखेंगे और ये सेट होने लगेगा। ये पूरी तरह जो है सेट होने लगेगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। तो आप देखिए ये सेट हो गया और कहीं पे आपको अगर बबल नज़र आता है या अभी सेट हो रहा है, खुद ब खुद सेट हो जाएगा। देखिए यहाँ ये बबल अगर कहीं पे आपको नज़र आ रहा है तो वो भी क्लियर हो जाएगा। ये प्रेस करना है इस तरह से, साइड से आपको ये पूरा बबल निकल जाता है, जैसा कि आप यहाँ पे देख पाते हैं। अगर मान लीजिए साइड में रह गया बबल तो इसे इस तरह से ऊपर करना है और फिर यहाँ से आप बबल क्लियर हो जाएगा। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि ये पूरा बबल फ्री हो जाएगा और कैसा सेट हुआ, ज़बरदस्त लुक। आपको किसी भी तरह से कोई भी इसमें कमी नज़र नहीं आएगी और कैमरा ग्लास बहुत बेहतर रहेगा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को ढेर सारी लाइक दें, कमेंट करें और वीडियो को शेयर करें। अगर आप इस तरह के Tempered glass लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएँ और वहाँ से परचेस कर सकते हैं। धन्यवाद।